Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, पिछली बार हम लोगों ने Tata Motors के ऊपर जो लेवल्स बनाए थे, जो स्ट्रैटेजी बनाई थी, स्ट्रैटेजी तो इसके अंदर अप्लीकेबल नहीं हुए क्योंकि स्टॉक रिवर्सल नहीं हुआ है। इसके लिए हमारे देखिए वीकली टारगेट्स 140 के पास थे और हमारे short term target, monthly targets 150 के पास थे। आप देख सकते हैं with in three to four days हम लोगों ने जब फ्राइडे के दिन मैंने अपलोड किया था स्ट्रैटेजी बना के, वहाँ से तो स्टॉक रिवर्सल नहीं हुआ है, पर आगे बढ़ता हुआ हमारे ये ये हफ्ते के 140 टारगेट्स भी अचीव हो चुके हैं और हमारे short term targets, monthly targets भी 150 के पास ही एग्जिट हो चुके हैं। दोस्तों, पूरे के पूरे लेवल अचीव हो चुके हैं। अब Tata Motors के अंदर क्या करें वही बताने के लिए मैं आज का वीडियो अपलोड कर रहा हूं। और जो भी हम लोग यहां से भी स्ट्रैटेजी बनाएंगे दोस्तों, ये स्ट्रैटेजी भी हमें डबल से ट्रिपल प्रॉफिट दे सकती है अगर आप इस पे सही काम करेंगे तो। अगर आप काम करना चाहते हैं तो स्ट्रैटेजी पे अभी भी आप एक बुक एक पेन ले लीजिए, स्ट्रैटेजी लिख लीजिए, उस पे ही काम करिए, देखिए आपको प्रॉफिट कैसे होता है। और एक बात बताना चाहता हूँ, स्टॉक रिवर्सल होगा तो दोस्तों पैनिक होने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास स्ट्रैटेजी है और बैकअप कैपिटल है। Without backup capital stock market में एंट्री मत करिए दोस्तों, ये मेरा आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है। क्योंकि देखिए अगर एक लेवल पे हम लोगों ने स्टॉक ले लिया है, अब Tata Motors को ही देखिए 150 लेवल पे हम लोगों ने स्टॉक को ले लिया है, अगर स्टॉक चले गया 120 लेवल तो देखिए उधर तो पैनिक सिचुएशन बनती है। अगर हम लोग बैकअप कैपिटल लेके चले, लेवल्स के हिसाब से इसके अंदर एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करें, फिर से स्टॉक 150 नहीं 140, 135 के ऊपर किधर भी जाने लगा, 130 भी जाने लगा हमारे एवरेज ओवरऑल एवरेज के लेवल पे, तो हम लोग इसके अंदर प्रॉफिट के साथ एग्जिट होंगे। इसीलिए दोस्तों बैकअप कैपिटल और स्ट्रैटेजी लेके मार्केट में उतरेंगे तो नुकसान तो होगा ही नहीं। और एक बात, मार्केट में नुकसान होता ही नहीं, हम लोग खुद कर लेते हैं, पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर लेते हैं, स्टॉक को क्वांटिटी ज़्यादा कर लेके स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ देख के पैनिक हो जाके स्ट्रैटेजी मेंटेन नहीं करके ऐसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं दोस्तों। जो बिगिनर होते हैं, पहले से भी स्टॉक मार्केट में है पर लेवल्स नहीं पता, ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसी के लिए मैं कभी भी वीडियो अपलोड करता हूं तो देखिए बैकअप कैपिटल स्ट्रैटेजी 100% बता के ही जाता हूं, आज के वीडियो में ही बता के ही जाऊंगा दोस्तों। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो दोस्तों यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
आज का दिन है फिफ्टींथ सितंबर 2020 ट्यूसडे। Tata Motors का क्लोजिंग प्राइस है 148.40 पैसा एंड आज इसका डे हाई है 149.40 पैसा एंड डे लो है 146.55 पैसा। अब देखिए ये जो एक मिड रेंज में स्टॉक चल रहा है, यानी इसका 52 वीक्स हाई 52 वीक्स लो के मिड रेंज में स्टॉक चल रहा है। अब सभी लोग इसके अंदर एंट्री करने के लिए सोचेंगे, अगर एंट्री करना है तो और नीचे जाएगा ऐसा भी सोच के एंट्री लेंगे, और ऊपर के बाद ये किधर भी कंसोलिडेट होगा तो उधर स्टॉक में एंट्री लेंगे। ज़्यादातर मार्केट में माइंडसेट लेके यही चलते हैं। और एक बात एक ही ध्यान रखिए, एक मिथ है दोस्तों, सभी समझते हैं कि स्टॉक मार्केट के अंदर स्टॉक बढ़ने से ज़्यादा गिरता है। अगर गिरता है तो 52 वीक्स हाई कैसे बनाता है, ये भी मैं पूछ रहा हूँ। और एक बात क्या है दोस्तों, मेरे हिसाब से इतने सालों से मैं जितना भी ट्रेड कर रहा हूँ और वीडियोस अपलोड करते भी आ रहा हूँ, तो देखिए जो भी स्टॉक गिरने से ज़्यादा बढ़ता है, सुपर ट्रेंड तो आप सभी को दोस्तों बाइंग पे ही मिलेगा। अगर जो भी स्टॉक रिवर्सल जा रहा है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगा, वरना पैंडेमिक सिचुएशन आना चाहिए, वरना स्टॉक में या निफ्टी इंडेक्स में आपको रिसेशन आना चाहिए जब भी स्टॉक्स लगातार नीचे गिरते हुए दिखेंगे। पर मेरे हिसाब से तो स्टॉक्स गिरने से ज़्यादा बढ़ते ही हैं दोस्तों। और एक बात, हमारे जो मंथली वीकली टारगेट थे 150, वो देखिए वो ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं कल के दिन। 140 लेवल जो भी मैंने बताया था वो लेवल भी अचीव हो चुके हैं जब मैंने पिछली बार वीडियो अपलोड करके आप लोगों को दे दिए थे। 136 के बाद एंट्री करने के बाद 150 आप लोगों को एग्जिट बता दिया था, 150 लेवल कल ही अचीव हो चुके हैं दोस्तों। अब इसके अंदर क्या करना चाहिए, हम लोगों को किधर रुकना चाहिए, किधर एंट्री करना चाहिए, वही आप सभी को मैं कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। आप सभी को और एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं हेल्पफुल होने के लिए दोस्तों Instagram का पेज भी लेके आ गया हूँ। लाइव मार्केट के ज़्यादातर एक जगह पे अटक जाते हैं, स्टॉक प्राइस से निकल नहीं पाते, स्टॉप लॉस समझ में नहीं आता है, टारगेट समझ में नहीं आते, ज़्यादातर प्रॉब्लम्स होती ही रहती है। इसके लिए लाइव मार्केट में भी आप लोगों के साथ मैं रह सकूँ, इसीलिए मैंने Hyper Trade SB का Instagram पेज लेके आ गया हूँ। वो Instagram पेज का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों जब मैं फ्राइडे के दिन यानी 11 तारीख को जब मैं वीडियो अपलोड करा था, जब भी आप देख सकते हैं स्टॉक 144 के लेवल के नज़दीक था। आप लोगों को नज़दीक से नज़दीक लेवल मैंने बता दिए थे 150 के की इसके अंदर अगर रिवर्सल होगा, और ऑलरेडी हम लोगों ने इसमें एंट्री लिया है 136 के लेवल के नीचे या 136 में भी हम लोगों ने इसके अंदर एंट्री लिया है, क्योंकि स्टॉक जो लगातार अपमूव जाता हुआ दिखा इसके अंदर रिवर्सल आना चाहिए था। आप सभी को मैंने बता दिया था, उसके बाद आप रिवर्सल देख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों एक स्टॉक एक हफ्ते में ये छोटा लेवल का स्टॉक है, ये 100 से लेके 200 के रेंज का स्टॉक है। ऐसे स्टॉक के अंदर एक हफ्ते में 15 से 20 रुपए भी आना बहुत बड़ी बात है, यानी प्रॉफिट आना बहुत बड़ी बात है। इसके हिसाब से तो ये पूरा 15-20 रुपए ही रिकवर करेगा, वरना इसके अंदर हम लोगों को 75% यानी 15 रुपए रिकवर करके ही छोड़ेगा। इसके लिए आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया था, स्टॉक 136 या 135 के लेवल के नीचे जिधर भी जाने दिख रहा है एंट्री ले लीजिए। 140, वन, 140 इसके अंदर वीकली टारगेट लगा लीजिए और 150 इसके अंदर मंथली और शॉर्ट टर्म टारगेट लगा लीजिए, क्योंकि स्टॉक छोटे लेवल का है। इसके अंदर हमें एक, एक महीने में या एक हफ्ते में भी 5 से 10 रुपये प्रॉफिट देना बहुत बड़ी बात है। इसके लिए आप लोगों को नज़दीक से नज़दीक लेवल बता दिया हूँ और वो लेवल्स भी अचीव हो चुके हैं, टारगेट्स भी अचीव हो चुके हैं। अब देखिए इसके अंदर पूरी की पूरी अब जो भी एंट्री लेंगे फ्रेश एंट्री ही होगा दोस्तों। और एक बात बताना चाहता हूँ, मेरे शॉर्ट टर्म टारगेट दोस्तों अब चेंज है, पहले भी बताते आ रहा हूँ। अब मेरे शॉर्ट टर्म टारगेट्स हैं 170 के पास, अब चेंज हो चुका है दोस्तों, क्योंकि अगर इसके अंदर जो भी कंसोलिडेशन लेवल इधर कंटिन्यू होगा, अगर जो भी लेवल इधर जाता हुआ कंटिन्यू करेगा तो आप सभी को ये स्टॉक 170 के लेवल के पास देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब देखिए आप लोग सोच रहे होंगे 170 लेवल के पास कैसा दिखेगा, मैंने आपको 90 लेवल के पास ही बता दिया था 140 लेवल आएगा। आप चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो करते हैं तो देख भी लीजिए आप मेरे वीडियोस कंटिन्यू Tata Motors के पूरे वीडियोस देखिए, जब मैंने आप सभी को 76 के पास एंट्री कराया था, इसके अंदर 90 के पास एग्जिट कराया, 90 से लेके 110 का लेवल दिया, 110 से 120 दिया और 120 से 140 लेवल दिया। पूरे के पूरे लेवल अचीव हो चुके हैं दोस्तों। अब आपको नया लेवल बता रहा हूँ 170। अब देखिए 140 के पास 170 के लेवल बता रहा हूँ, बहुत नज़दीक का लेवल है। अगर ये लेवल तक भी नहीं गया, अगर हम लोगों को 140 के पास भी डबल प्रॉफिट कैसे होगा ये बताऊंगा, 150 के पास भी डबल प्रॉफिट कैसे होगा वो स्ट्रैटेजी भी आज के वीडियो में बताऊंगा। अगर आप अभी भी बाई करना चाहते हैं तो डबल प्रॉफिट में ही एग्जिट होंगे, आप थोड़ा रिवर्सल जाने के बाद भी एंट्री करना चाहते हैं तो जब भी डबल प्रॉफिट में ही होंगे दोस्तों। अब देखिए जो भी R S I up trend को टच करने की कोशिश कर रहा है, ये अप ट्रेंड को टच करेगा तो फिर से 52 लेवल देखने को मिलेगा। अगर ये डाउन ट्रेंड जाता हुआ दिखा 144 लेवल, 140 लेवल आप सभी को देखने को मिलेगा दोस्तों। ये बात पक्की है, लिख के रख लीजिए। स्ट्रैटेजी दोस्तों इसके अंदर 7 और 5 रुपीज़ के हिसाब से मेंटेन करिए। अगर आप 150 लेवल पे भी एंट्री ले रहे हैं तो आप 7 के हिसाब से 5 रुपीज़ के हिसाब से एंट्री लेके चलिए, यानी 150 के पास में एंट्री लिया है आपने, 145 के पास एवरेज, 140 के पास एवरेज, 135 के पास एवरेज, 130 के पास एवरेज। इसका सपोर्ट है 110। आप 110 लेवल तक स्टॉक के अंदर एवरेज करते हुए बेफिक्र से चल सकते हैं, चाहे वो 5 रुपीज़ हो 7 रुपीज़ हो, अगर आप मंथली वीकली में एग्जिट करना चाहते हैं तो दोस्तों। अगर आप शॉर्ट टर्म टारगेट्स पे ट्रेड करना चाहते हैं तो देखिए 140 150 जिधर भी एंट्री ले रहे हैं आप 120 पे एवरेज करिए, 110 पे एवरेज करिए, फाइनल एवरेज 90 तक करिए, जो हमारा स्टैंडर्ड प्रॉफिट है, जो हमारा सपोर्ट है। ये लेवल को जाने के लिए बहुत टाइम है दोस्तों, इसके लिए ऊपर लेवल पे ही ट्रेड करते हुए एवरेज स्ट्रैटेजीज मेंटेन करिए, डबल प्रॉफिट कमाते ही रहिए दोस्तों। दोस्तों आज के दिन मैंने आप सभी को क्यों वीकली टारगेट्स नहीं बताए हैं, बस आप सभी को मैंने शॉर्ट टर्म टारगेट्स ही बताए हैं दोस्तों, क्योंकि वीकली टारगेट्स के लिए ट्रेड करने के लिए स्टॉक को रिवर्सल होना पड़ेगा। अगर इधर कंसोलिडेट होकर ऊपर लेवल पे भी जा रहा है तो फिर से 150 लेवल को आना ही पड़ेगा दोस्तों। इसीलिए मैं आज के दिन वीकली टारगेट्स और मंथली टारगेट्स नहीं बता रहा हूं, क्योंकि हमें सेफ ट्रेडिंग करनी होगी मार्केट के अंदर, वो भी इम्पोर्टेंटली Tata Motors के अंदर दोस्तों। आज के दिन जो भी मैं टारगेट निकाला हूँ, ये टारगेट निकाला हूँ सिक्सटीन्थ वेडनेसडे सितंबर 2020, यानी कल के लिए। कल के दिन इसके अंदर बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। और एक बात दोस्तों, आप मेरे टारगेट पे ट्रेड कर रहे हैं तो स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ दोस्तों, स्टॉप लॉस और टारगेट लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद समझ में आ जाएगा।